Hello students, welcome to Roshan Ki class YouTube channel. Students, आप सभी का आज की सूक्ष्म पाठ्य योजना की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज के सूक्ष्म पाठ्य योजना की वीडियो में आप लोगों के लिए यहाँ पे लेके आया हूँ विज्ञान विषय की पाठ्य योजना। अगर उप विषय की बात करेंगे तो यहाँ पे भौतिक विज्ञान की सूक्ष्म पाठ्य योजना मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। और कौशल है हमारा आज का प्रस्तावना कौशल। तो अगर आप लोगों से बस इतना रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। और ऐसी वीडियो अगर आप लोग डेली बेसिस पे देखना चाहते हैं, पाठ्य योजना से रिलेटेड वीडियो यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे दिया जाता है, हर रोज़ दिया जाता है। सूक्ष्म पाठ्य योजना की वीडियो आपको हर रोज़ यहाँ पे नए नए कौशलों की वीडियो आपको प्रोवाइड की जाती है। साथ ही साथ आप लोगों को यहाँ पे बीएड बीटीसी की क्लासेस प्रोवाइड की जाती हैं और आप लोगों को सीटेट के प्रैक्टिस सेट कराए जाते हैं। तो आप लोग इतनी सारी क्लासेस के लिए आप सिर्फ एक छोटा सा काम करना है, इसी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब करके Bell icon दबा लीजिए, जिससे मैं आप लोगों के लिए कोई भी क्लासेस लेता हूँ तो उसके बारे में बिल्कुल फ्री में आपको पता चलता रहे। देर नहीं करते, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की सूक्ष्म पाठ्य योजना। देखिए यहाँ पे लिखा गया है पाठ का स्वरूप और उसके आगे लिखा गया है पाठ। तो सबसे पहले यहाँ पे आपके कॉलेज वाले जो कहते हैं वही लिखिए। कहीं कहीं पे सूक्ष्म पाठ्य योजना लिखने के लिए कहते हैं, कहीं कहीं पे पाठ का स्वरूप लिखने के लिए कहते हैं। तो पाठ का स्वरूप अगर लिखने के लिए कहते हैं तो उसके सामने देखिए यहाँ पे लिखा गया पाठ, क्योंकि यहाँ पे सूक्ष्म पाठ्य योजना दो तरीके से की जाती है। एक पहला पाठ पढ़ाया जाता है, फिर उसके बाद पुनः पढ़ाया जाता है, पुनः पाठ। तो टीचिंग की जाती है, रीटीचिंग की जाती है। दोबारा एक चैप्टर को आपको पढ़ाना होता है, जो कमियाँ होती हैं रीटीचिंग में आपको दूर करनी होती हैं। तो इस तरीके से लिखने के बाद अध्यापन कौशल आधारित यहाँ पे पाठ्य योजना है, जिसको सूक्ष्म पाठ्य योजना भी कहते हैं। यहाँ पे लिख लीजिएगा कौशल का नाम, ठीक है, कौशल का नाम प्रस्तावना कौशल है, विषय है भौतिक विज्ञान और प्रकरण है हमारा बल, कक्षा है आठवीं और समयावधि यहाँ पे पाँच मिनट लिखा गया है। आप समयावधि को अपने हिसाब से लिखिएगा, आपके कॉलेज वाले अगर पाँच मिनट देते हैं तो पाँच मिनट लिखिएगा। वैसे मानक समयावधि जो होती है सूक्ष्म पाठ्य योजना की वो छः मिनट होती है। अब इसके बाद आपको दो कॉलम बनाना है, शिक्षण कार्य क्रिया और छात्र क्रिया। शिक्षण क्रिया को ही छात्राध्यापक या फिर छात्राध्यापिका क्रिया कहते हैं। सूक्ष्म पाठ्य योजना में दो तीन चीज़ें यहाँ पे प्रस्तावना कौशल में ध्यान रखनी होती हैं। प्रश्न जो हो वो बच्चों के पूर्व ज्ञान के ऊपर आधारित होने चाहिए, जो प्रश्न पूछेंगे बच्चों से। प्रश्नों का जो क्रम हो उसमें क्रमबद्धता होनी चाहिए, यानी पहले प्रश्न का जो उत्तर आए उसे दूसरा प्रश्न बनेगा, दूसरे प्रश्न का जो उत्तर आए उसे तीसरा प्रश्न बनेगा। इस तरीके से कम से कम तीन प्रश्न पूछ के अपना प्रकरण निकलवा सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः प्रश्न पूछा जा सकता है अपना प्रकरण निकलवाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न पूछा गया बच्चों से, अभी हम कहाँ पर बैठे हुए हैं? तो बच्चे बोलेंगे कमरे में, क्लास में, ऐसे बोलेंगे। तो फिर कमरे में कहाँ से प्रवेश करते हैं या फिर क्लास में कहाँ से प्रवेश करते हैं? तो बच्चे बोलेंगे दरवाजे से। तीसरा प्रश्न है दरवाजे को कैसे खोलते हैं? तो बच्चे बोलेंगे धक्का लगाकर या खींचकर। चौथा प्रश्न है धक्का लगा लगाकर दरवाजे को खोलना क्या कहलाता है? धक्का लगाना या फिर खींच के खोलना क्या कहलाएगा? तो बच्चे बोलेंगे उसको बल कहा जाएगा। फिर पांचवा प्रश्न आएगा यहाँ पे, बल के बारे में आप क्या जानते हैं, विस्तारपूर्वक बताइए, बच्चे नहीं बता पाएंगे।
तुरंत ही समस्यात्मक प्रश्न यहाँ पे आपको लिखना है, ठीक है। समस्यात्मक प्रश्न का मतलब होता है कि बच्चे उस प्रश्न का उत्तर नहीं दे पाए हैं, ये प्रश्न उनके लिए समस्या पैदा कर रहा है। तो समस्यात्मक प्रश्न जैसे यहाँ पे देखिए लिखा गया है पांचवें प्रश्न में, उसके बाद तुरंत आपको उद्देश्य कथन बोलना होता है क्लास में। अब टॉपिक, एग्जैक्ट टॉपिक, अभी तो तक तो बच्चों से प्रश्न पूछ रहे थे तो उनको क्लियर नहीं हुआ कि उनको क्या पढ़ाने वाले हैं, तो उनको क्लियर यहाँ पे बच्चों को बताना होता है आपको कि कौन सा चीज़ उनको पढ़ाने वाला है। तो उसके लिए यहाँ पे यहाँ पे उद्देश्य कथन आपको बोलना होता है, उसमें आपको अपना टॉपिक बताना होता है। जैसे यहाँ पे बोलेंगे छात्रों आज मैं आप लोगों को विस्तारपूर्वक यहाँ पे बल के बारे में बताऊँगा। तो ये हो जाएगा आपका सूक्ष्म पाठ्य योजना पे प्रस्तावना कौशल का कंप्लीट। उसके बाद यहाँ पे अवलोकन सारणी भी आता है, यहाँ पे अवलोकन सारणी लिख लीजिए, यहाँ पे मूल्यांकन सूची। अवलोकन सारणी में कौशल का घटक होता है, तो यहाँ पे कौशल का घटक ध्यानपूर्वक देखिएगा, इसको मैं समझा देता हूँ एक बार ध्यान से देख लीजिए। कौशल के घटक में मतलब ये होता है कोई सूक्ष्म पाठ्य योजना कर रहे हैं आप तो उस सूक्ष्म पाठ्य योजना के करने के बाद आप क्या-क्या चीज़ें सीखेंगे, ठीक है। जो चीज़ सीखेंगे आप उसके बारे में यहाँ पे आपको कम से कम पाँच छः घटक लिखना होता है, क्योंकि पाँच छः पॉइंट तो आप सीखते ही हैं हर कौशल के अंतर्गत। तो प्रस्तावना कौशल में देखिए क्या-क्या चीज़ें आपको सीखनी होती हैं, किन कौशलों का आपके, किन किन चीज़ों का आपके अंदर विकास होगा। तो पूर्व ज्ञान का उपयोग आपने किया है कि नहीं किया, बच्चों के पूर्व ज्ञान के आधारित प्रश्न पूछे हैं कि नहीं, ऐसा तो नहीं कि अच्छा छः सात आठ का बच्चा और उससे दस ग्यारह बारह का क्वेश्चन पूछ रहे हैं। दूसरा, छात्रों के उत्तरों का उपयोग कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। जैसे आपने पूछा कि ये कमरे में प्रवेश कहाँ करते हैं, तो बच्चे बोले ने बोला दरवाजे से। तो दूसरे प्रश्न में आपने दरवाजे का प्रयोग किया है कि नहीं किया है, तो इसको ध्यान में रखना है। तारतम्यता उसी को कहते हैं, यानी कि क्रमबद्धता। उसके बाद मूल पाठ की अग्रसरता, यानी कि मूल पाठ की तरफ ही जा रहे हैं कि ऐसा तो नहीं कि आप पढ़ा रहे हैं बल के बारे में, विज्ञान के बारे में, और पूछ रहे हैं आप प्रश्न मैथ का या फिर इतिहास भूगोल का, हिंदी का। तो मूल पाठ से रिलेटेड ही आप प्रश्न पूछें। अगला है सहायक उपकरणों और साधनों का प्रयोग। आप जो सहायक उपकरण होते हैं जैसे चौक हो गया, संकेतक हो गया, चार्ट हो गया, इन सभी चीज़ों का यूज कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। ऐसा तो नहीं सब सिर्फ जाके श्यामपट्ट के सामने खड़े होकर बस प्रश्न पूछ रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं। और लास्ट में है उपयुक्त अवधि सीमा, यानी कि आपको क्लास में पाँच मिनट का समय देते हैं आपके क्लास वाले, या फिर छः मिनट का समय देते हैं, या फिर सात मिनट का समय देते हैं। ये कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है, क्लास क्लास के थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चेंज होता रहता है। तो जितना भी समय दे रहे हैं क्या आप उसका समुचित उपयोग कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। ऐसा तो नहीं कि आपको दिया गया है छः मिनट का समय और आप बारह तेरह मिनट पढ़ाए जा रहे हैं, प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। या फिर आपको दिया गया है छः मिनट का समय और आप एक दो मिनट से ज़्यादा पढ़ा ही नहीं पा रहे हैं। दोनों तरह के स्टूडेंट आपकी क्लास में होंगे, आप खुद देखते होंगे। तो दोनों चीज़ें नहीं होनी होनी चाहिए। छः मिनट का समय दिया गया तो पाँच मिनट ले लीजिए, सात मिनट ले लीजिए, चलेगा इतना, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे, लेकिन ज़्यादा नहीं अंतर होना चाहिए।
तो ये हो गया कौशल का घटक। अब जिस तरीके से इसमें आपने कौशल के घटकों का प्रयोग किया होगा अच्छे तरीके से या नहीं किया होगा, तो उसी हिसाब से आपको यहाँ पे मूल्यांकन सूची में यहाँ पे आपको पॉइंट मिलेगा। जैसे अगर सामान्य होगा तो इसमें आपका टिक लग जाएगा, अच्छा होगा तो इसमें टिक लग जाएगा और बहुत अच्छा होगा तो इसमें टिक लग जाएगा। यही होता है आपका सूक्ष्म पाठ योजना। लास्ट में सहपाठी यहाँ पे अपना हस्ताक्षर कर देगा और जो दल निर्देशक होगा टीचर यहाँ पे अपना हस्ताक्षर कर देगा। तो ये था आज का सूक्ष्म पाठ योजना। आशा करता हूँ आप लोगों को एक एक पॉइंट समझ में आया होगा कि कौन सा कौशल क्यों यहाँ पे कराया जाता है और उसका घटक क्या होता है। तो अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और ऐसी वीडियो अगर आप लोग डेली बेसिस पे देखना चाहते हैं तो Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से जुड़ सकते हैं। जुड़ना बिल्कुल फ्री है। इसी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन है, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं गारंटी लेता हूँ आप लोगों को लाभ जरूर मिलेगा चैनल के सब्सक्राइब करने से, क्योंकि यहाँ पे मैं सीटेट की भी तैयारी कराता हूँ और वहाँ पे मैं बताता भी हूँ कि आप अपना नंबर कैसे इंक्रीज कर सकते हैं सीटेट में। क्लासेस लेंगे तो आपको खुद पता चलेगा। और बीएड बीटीसी की क्लासेस भी चलती हैं और यहाँ पे पीडीएफ बिल्कुल फ्री में दिया जाता है, कोई पैसे नहीं लेते हैं। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।